नमस्कार साथियों, आपका हमारे YouTube channel jugaltechnical में हार्दिक स्वागत है। मैं जुगल राठौर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान में प्रत्येक शनिवार को no bag day आयोजित करवाया जाता है और no bag day के दिन आपको एक थीम दी जाती है, उस थीम पर आधारित आपको गतिविधियां करवानी होती है। तो जो फोर्थ शनिवार है 28 January 2023, इसको आपको थीम दी गई है मैं वैज्ञानिक बनूंगा। इस थीम पर आधारित आपको गतिविधियाँ किस प्रकार करनी है और ग्रुप और रजिस्टर किस प्रकार तैयार करना है, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो कंप्लीट पूरा वीडियो देखिए और आप हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूं। तो शुरू करते हैं।
तो देखिए साथियों, राजस्थान में प्रत्येक शनिवार को विद्यालयों में no bag day आयोजित करवाया जाता है। No bag day के दिन आपको एक थीम दी जाती है और उस थीम पर आधारित आपको गतिविधियां करवानी होती हैं। तो जो चौथा शनिवार है उस पर आपको कौन सी थीम दी गई है, तो देखिए प्रति माह शनिवार की थीम यहाँ पर देखिए, पहला शनिवार राजस्थान को पहचानो, दूसरा शनिवार भाषा कौशल विकास और तीसरा शनिवार खेलेगा राजस्थान बढ़ेगा राजस्थान। इसी प्रकार देखिए चौथा शनिवार है मैं भी हूँ वैज्ञानिक और पांचवा शनिवार अगर है तो यहाँ पर देखिए बाल सभा मेरे अपनों के साथ। तो यहाँ पर जो चौथा शनिवार है 28 January को, तो यहाँ पर उसकी थीम है मैं भी हूँ वैज्ञानिक। इस थीम पर आधारित आपको गतिविधियाँ करनी है। तो देखिए कौन कौन सी गतिविधियाँ हैं और किस प्रकार करनी है। तो देखिए बस्ता_मुक्त दिवस, no bag day, मासिक मेमो, जो चतुर्थ शनिवार जो 28 January 2023 को है, इसकी थीम में मैं वैज्ञानिक बनूंगा। इस पर आधारित आपको गतिविधियां करवानी है और रजिस्टर तैयार करना है। तो देखिए सबसे पहले आपको करना क्या है, तो सबसे पहले आपको कक्षा समूह तैयार करने हैं जो कक्षा 1 से 12 के लिए होंगे। इनको 5 जो वर्ग हैं उनमें विभाजित किया गया है और 5 समूह में इनको विभाजित किया गया है। तो पांचों समूह में आपको अलग-अलग गतिविधि दी गई है, उनका क्रियान्वयन भी आपको अलग-अलग तरीके से करना है। तो सबसे पहले देखिए कक्षा समूह अंकुर कक्षा 1-2 के लिए, इसमें गतिविधि का नाम है फलों की टोकरी। उद्देश्य है यहाँ पर विभिन्न प्रकृति के रंगों की पहचान करना। इसका क्रियान्वयन विवरण देखिए तो सामग्री की आपको आवश्यकता होगी तो देखिए स्थानीय स्तर पर उपलब्ध फल अथवा फलों के चित्र। गतिविधि देखिए यहाँ पर विद्यार्थियों को समूहवार विभाजित करके उनको गोल घेरे में बिठाकर फलों के रंग पर बातचीत करेंगे एवं उनके चित्र बनाएंगे। इस हेतु पांचों समूहों को अलग-अलग रंग के फलों के चित्र बनाने को कहेंगे। जैसे प्रथम समूह है उसको देखिए पीले रंग के फल, दूसरा समूह हरे रंग के फल, तीसरा समूह यहाँ पर देखिए लाल रंग के फल और चौथा समूह नारंगी रंग के फल और जो पांचवा समूह है उससे बैंगनी रंग के फल। इसके बाद उपरोक्त चित्रों को उपयुक्त जगह पर प्रदर्शित करेंगे। तो इस प्रकार आप यहाँ पर जो अंकुर समूह है कक्षा 1-2 का, इसमें फलों की टोकरी आधारित गतिविधि करवा सकते हैं। इसके बाद देखिए दूसरा समूह जो है प्रवेश कक्षा तीन से पाँच के विद्यार्थियों के लिए, इसमें गतिविधि है डूबना और तैरना। यहाँ पर देखिए वस्तुओं के घनत्व एवं उत्प्लावन बल पर समझ बनाना। यहाँ पर देखिए सामग्री आपके पास स्थानीय स्तर पर उपलब्ध सामग्री जैसे कागज़, पत्तियाँ, चाक, रबड़, कंकड़, पेंसिल आदि। यहाँ पर देखिए गतिविधि का क्रियान्वयन, तो देखिए विद्यार्थियों को समूहवार विभाजित करके गोल घेरे में बिठाएंगे। अब प्रत्येक समूह को एक पानी से भरा मग्गा, बाल्टी एवं दी गई सामग्री उपलब्ध करवाएंगे। विद्यार्थी बारी बारी से पानी से भरे मग्गे में वस्तुएं डालेंगे एवं वो डूबी हैं या तैरी हैं इसको नोटबुक में नोट कर लेंगे। सभी समूह के विद्यार्थी उक्त गतिविधि को दोहराएंगे एवं शिक्षक गतिविधि के अंत में समेकित रूप से यह चर्चा करेंगे कि उक्त वस्तुओं के डूबने एवं तैरने का क्या कारण है। तो इस प्रकार जो डूबना और तैरना जो गतिविधि है कक्षा तीन से पाँच के विद्यार्थियों के लिए प्रवेश समूह के लिए, तो आपको किस प्रकार करनी है और रजिस्टर तैयार करना है, तो इस प्रकार आप आसानी से यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद देखिए तीसरा समूह है दिशा, कक्षा छः से आठ के विद्यार्थियों के लिए, इसमें आपको गतिविधि है पौधों में अनुकूलताएं। तो देखिए यहाँ पर पेड़ पौधों में आवास के आधार पर अनुकूलताओं पर समझ बनाना। तो यहाँ पर देखिए सामग्री की आपको आवश्यकता है, तो देखिए स्थानीय स्तर पर उपलब्ध विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों की पत्तियाँ। यहाँ पर देखिए विद्यार्थियों को सदनवार बिठाकर आवश्यक सामग्री उपलब्ध कराएंगे एवं सदनवार ही विभिन्न पत्तियों का अवलोकन करने को कहेंगे। अब उन्हें पत्तियों का आकार, बनावट, रंग, सतह चिकनी या खुरदरी एवं मोटाई पर अवलोकन करेंगे एवं एक चार्ट पर एक टेबल बनाकर अवलोकन किए गए गुणों को लिखेंगे। इसी प्रकार सभी समूह चार्ट तैयार कर अपना प्रस्तुतिकरण देंगे एवं आवास यानी कि भौगोलिक स्थिति के आधार पर पत्तियों की संरचनाओं पर चर्चा करेंगे। तो इस प्रकार जो तीसरा समूह है दिशा छः से आठ के लिए, इसमें पौधों में अनुकूलताएं ये आप जो गतिविधि करवा सकते हैं। इसके बाद देखिए चौथा समूह है क्षितिज, कक्षा नौ से दस के विद्यार्थियों के लिए, इसमें देखिए जल तरंग गतिविधि आपको करवानी है। तो देखिए जल तरंग तैयार करना एवं संगीत के विज्ञान को जानना। यहाँ पर देखिए आवश्यक सामग्री कांच या स्टील के गिलास। तो यहाँ पर गतिविधि देखिए विद्यार्थियों का समूहवार विभाजित करके गोल घेरे में बैठने को कहें एवं प्रत्येक समूह को छः से आठ गिलास उपलब्ध कराएं। अब उक्त गिलासों को एक साथ लाइन में एक निश्चित दूरी पर चार से छः इंच दूरी बनाकर क्रम से रख दें एवं गिलास में पानी भरने को कहें। प्रत्येक गिलास में पानी का स्तर थोड़ा बढ़ाकर भरना है, जिससे गिलास के एक छोर से दूसरे छोर तक पानी का स्तर बढ़ता नजर आए। अब इन गिलासों पर क्रमवार तरीके से किसी स्केल, चम्मच या अन्य वस्तु से वाद्य यंत्र की तरह बजाने को कहें तथा अलग-अलग क्रम में या निकलने वाली आवाज़ एवं संगीत को सुनकर अवलोकन करें एवं विद्यार्थियों से चर्चा करें। तो इस प्रकार आप जो स्थिति समूह है कक्षा नौ से दस के विद्यार्थियों के लिए, इसमें जल तरंग गतिविधि करवा सकते हैं।
इसमें आपको क्रियान्वयन किस प्रकार करना है तो ये भी आप कर सकते हैं और रजिस्टर भी आप तैयार कर सकते हैं। इसी प्रकार देखिए अंतिम गुरु हैं, ग्रुप हैं जिसमें उन्नति है कक्षा ग्यारह बारह के विद्यार्थियों के लिए। तो इसमें देखिए आपको गतिविधि करनी है वैकल्पिक खेती की तकनीक। यहाँ पर देखिए हाइड्रोपोनिक तकनीक के बारे में समझ बनाना। यहाँ पर देखिए आवश्यक सामग्री है तो प्याज, पारदर्शी बोतल, बीकर और पानी। यहाँ पर देखिए क्रियात्मक गतिविधि है तो विद्यार्थियों से अंकुरण पर चर्चा करेंगे एवं इसके लिए आवश्यक परिस्थितियों पर चर्चा कर समझ बनाएंगे। साथ ही पानी में खेती की अवधारणा पर चर्चा करेंगे और हाइड्रोपोनिक पर समझ बनाएंगे। अब पारदर्शी पात्र में विद्यार्थियों को समूहवार पानी भरने का कहेंगे। इस पर प्याज को इस प्रकार रखेंगे कि, कि जड़ या उसका कठोर भाग पानी को छू जाए। यहाँ पर चित्र में भी आपको बता रखा है। अब इसको उचित स्थान पर एक सप्ताह के लिए रख देंगे। इससे निकलने वाली जड़ों एवं पत्तियों का नियमित अवलोकन करेंगे और विद्यार्थियों को यह कार्य घर पर भी करने को कहेंगे। इसके लिए मेथी, धनिया उगने, उगाने का, उगाने को भी कह सकते हैं। इसके बीजों को एक टोकरी या जाली में रखकर उसको पानी से भरी थाली में रख देंगे एवं नियमित अवलोकन करेंगे। तो इस प्रकार आपको ये गतिविधि करवानी है जो अंतिम समूह है उन्नति कक्षा ग्यारह बारह के विद्यार्थियों के लिए। तो ये थी दोस्तों यहाँ पर जो प्रत्येक शनिवार को no bag day आयोजित करवाया जाता है, जिसमें आपको थीम दी जाती है। तो इस बार की जो थीम है मैं बनूंगा वैज्ञानिक, जिसमें आपको समूह किस प्रकार बनाने हैं, कौन सी जो आपको गतिविधि दी जाती है और उसका क्रियान्वयन करना है, इसकी पूरी जानकारी और रजिस्टर किस प्रकार तैयार करना है, तो इसकी पूरी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में देने का प्रयास किया। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी, जानकारी अच्छी लगी तो लाइक शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट जानकारी मैं आपको लगातार देता रहता हूँ। धन्यवाद दोस्तों।